Hey guys, technical invention में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लेकर आया हूँ Realme की तरफ से Realme का सेवन। अगर दोस्तों आप कम कीमत में एक अच्छा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा। तो दोस्तों अगर आप अच्छा स्मार्टफोन खरीद रहे हो जिसमें कैमरा आपको अच्छा मिल जाए, यानी आप फोटो वीडियो बनाने के बहुत शौकीन हैं, कैमरा का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, या फिर दोस्तों आपकी ज़रूरत है प्रोसेसर की, अगर आप गेमिंग करने आते हैं वो भी हाई फ्रेम रेट पर, या फिर दोस्तों आपका फ़ोन लेग ना करे, या फिर आप डे टू डे टास्क को अच्छे से कर पाएँ, या फिर दोस्तों आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छा चाहिए, जैसे अगर आप मूवी, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब देखते हैं उसका हाई रिफ्रेश रेट चाहिए आपको, डिस्प्ले की क्वालिटी एकदम स्मूथनेस चाहिए, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों आपको चाहिए बैटरी काफ़ी बड़ी, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में Realme seven का हम करने वाले हैं कैमरा एंड स्पीड टेस्ट, और साथ ही में स्मार्टफोन का करेंगे डिटेल रिव्यू। तो आपको एक एक जानकारी मिल जाएगी इस फोन के बारे में। अगर आप Realme seven खरीदने का मन बना रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, और ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से लास्ट तक देखते रहिएगा। शुरुआत करते हैं स्मार्टफोन के अनबॉक्सिंग से। तो दोस्तों ये है मेरे पास Realme seven का बॉक्स। दोस्तों फ्रंट में लिखा हुआ Realme seven, और उसी के बाद दोस्तों नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर स्पेस में लिखी हुई है, और इधर की तरफ देखते हैं दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा है सोनी का, यहाँ पर जिक्र किया गया है। और उसी के बाद दोस्तों MediaTek Helio G ninety five का प्रोसेसर है, तीस वोट का फास्ट चार्जिंग है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, नब्बे हर्ट्ज वाला रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। तो यहाँ पर इतना कुछ देखने को मिलता है। और नीचे की तरफ आपको प्राइस वाइज दे रखी है, कौन सा कलर है ये दे रखा है। दोस्तों सबसे पहले बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं। दोस्तों बॉक्स को ओपन करने के बाद हमको मिलता है यहाँ पर मिनी बॉक्स। तो यहाँ पर लिखा हुआ है welcome to Realme family. और बॉक्स को खोलने के बाद हमको मिलता है सिम इजेक्ट टूल, यहाँ पर आपको मिल जाता है मैनुअल्स कार्ड और एक कवर मिल जाता है। कवर थोड़ी हल्की क्वालिटी का लेकिन ठीक ठाक है, आपको वो प्रोटेक्शन के लिए काफ़ी अच्छी दे रखी है। और उसके बाद दोस्तों देखते हैं हमारे बॉक्स के अंदर क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ हमको मिलता है स्मार्टफोन, तो उसको हम रखते हैं साइड में, और बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या क्या मिलता है। तो उसके बाद दोस्तों हमको यहाँ मिल जाता है एक टाइप सी केबल, जिसकी लेंथ एंड क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है। और उसी के बाद दोस्तों यहाँ आपको एडाप्टर मिल जाता है जो कि तीस वोट के साथ आता है। तो इतना कुछ मिलता है बॉक्स के अंदर। अब देखते हैं हमारे स्मार्टफोन को, तो फटाफट से निकालते हैं रेफर से बाहर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे स्मार्टफोन का कंप्लीट डिज़ाइन, तो दिखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और उसका देख सकते हैं आपको ऑडियो कैमरा, तो दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है ये स्मार्टफोन। और दोस्तों नीचे की तरफ आपको मिलता है यहाँ पर speaker, type C port, mic and three point five audio jack. इधर की तरफ आपको मिलता है पावर बटन, वॉल्यूम बटन, उधर सिम इंजेक्ट करने के लिए सिम ट्रे दी गई है। और ऊपर की तरफ आपको कुछ भी नहीं मिलता। और दोस्तों सबसे पहले फ़ोन को ऑन कर लेते हैं हम। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने फ़ोन को ऑन कर लिया, उसके बाद सेटअप वेटअप कर लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको कम्प्लीटली Realme you one मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा लगता है, और साथ ही में स्मार्टफोन का जो इंटरफेस है आप देख सकते हैं कम्प्लीटली इंटरफेस जो है काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसकी ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है और चलाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे से ऊपर जब स्लाइड करते हैं तो आपको सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर। तो दोस्तों यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पर काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है फिंगरप्रिंट। और दोस्तों हम सबसे पहले कर लेते हैं कैमरा टेस्ट। तो देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कैमरा भी, तो दोस्तों यहाँ पर कैमरा भी एकदम अच्छा काम कर रहा है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फोटो ली है इसे, तो काफ़ी अच्छी फोटो देखने को मिलती है इससे। और यहाँ पर दोस्तों आपको ब्राइटनेस जो है इस फ़ोन की काफ़ी अच्छी मिलती है, थोड़ा ब्राइट आपको देखने को मिलता है फोटो, तो इतना कुछ देखने को मिलता है।
तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपको स्मार्टफोन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन की प्राइस की। तो दोस्तों लगभग ये स्मार्टफोन जो है पंद्रह हज़ार की प्राइस से शुरू होता है स्मार्टफोन। और दोस्तों बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिज़ाइन की। तो दोस्तों डिज़ाइन के मामले में स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा लगता है। दो डिज़ाइन दिए गए हैं आपको यहाँ पर, मिरर ब्लैक और मिरर ब्लू, और यहाँ पर आपको दिया गया है कि स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन वाइट। तो दोस्तों आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा अच्छा लग रहा है, वो आपके ऊपर मैटर करता है कि आपको डिज़ाइन के मामले में कौन सा कलर जो है वो अट्रैक्टिव करता है, तो वो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की कैमरास के बारे में। तो दोस्तों अगर आपकी कैमरास ज़रूरत है तो ये स्मार्टफोन आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कोड ईयर कैमरा मिलता है। सोनी का I max sensor use किया गया है, सिक्स एट टू सेंसर। तो दोस्तों यहाँ अगर आप फोटो वीडियो अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको शार्प देखने को मिलेगी, मतलब यहाँ पे आपको जो फोटो अगर क्लिक करोगे तो डिटेल काफ़ी अच्छे से आएगी, मतलब फोटो है वो निखर के आएगा, ब्राइटनेस भी आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको जो वीडियो है वो काफ़ी स्टेबल देखने को मिलेगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, हाई क्वालिटी में आपको वीडियो देखने को मिलेगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है MediaTek Helio G ninety five का प्रोसेसर। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है वो काफ़ी बढ़िया है, एट नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर काम करता है। तो अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं, फ़ोन लेग से परेशान हैं, डे टू डे टास्क में स्मार्टफोन को यूज़ करना चाहते हैं, तो ये प्रोसेसर है वो काफ़ी कैपेबल है, आपको हाई ग्राफिक्स गेम को सपोर्ट कर लेता है। यहाँ पर आपको अच्छी फ्रेम रेट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप एस फोल्ड खेलते हैं, कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हैं, तो यहाँ पर आपको गेमिंग ही है काफ़ी अच्छे से देखने को मिल जाएगी। जैसे पी एस टू की गेम खेलते हैं आप, यहाँ पर आप जैसे कि सैन एंड्रेस हो गया, रेसिडेंट ईवल फोर हो गया, तो यहाँ पर आपको जो वर्जन दिया गया है open G L three point zero का सपोर्ट दिया गया है। तो मतलब गेमिंग के मामले में ये प्रोसेसर है वो काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप फ़ोन लेग के इशू से परेशान है तो यहाँ पर आपको सपोर्ट मिल जाता है, फ़ोन आपका गर्म भी नहीं होगा, कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है आपको। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के अगले फीचर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है। दोस्तों काफ़ी सफिशिएंट है। अगर आपका मोबाइल ज़रा सफ़र नहीं कर पाता है और आप नए मोबाइल पर ट्रांसफ़र होना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है, साथ ही में आपको तीस वोट का एक फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है। तो दोस्तों आपको फ़ोन की बैटरी जो बड़ी मिल रही है उसके साथ आपको फ़ोन भी जल्दी चार्ज हो जाएगा, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और पचास परसेंट जो चार्ज है वो आपको छब्बीस मिनट में ही करके दे देगा। अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले है वो काफ़ी प्लस पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपको जो अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं प्लस आप मूवी देखते हैं, नेटफ्लिक्स देखते हैं और डिस्प्ले का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपको नब्बे हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो मतलब मोबाइल जब चलाओगे तो आपको रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा इस फोन में। और साथ ही में आप मूवी देखोगे तो colour pre production, colour contrast है वो काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाएंगे। सिक्स पॉइंट फाइव इंच का फुल एच डिस्प्ले मिलता है, तो ये काफ़ी अच्छा है। नब्बे हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, तो ये प्लस पॉइंट है। अब बात करते हैं अगले फीचर के बारे में। तो दोस्तों आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, तो आपको बैक साइड पर और फ्रंट साइड पर देखने को नहीं मिलता है। जहाँ पावर बटन है वहीं पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप दोस्तों दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, तो ये भी काफ़ी काफ़ी अच्छा फीचर है। और दोस्तों यहाँ पर आपको दो तीन कलर मिल जाते हैं, तीन कलर मिल जाते हैं, एक ब्लैक, ब्लू और बस एक वाइट कलर, ये तीन कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों देखा जाए तो ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा है रियलमी का सेवन। आप कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, क्या आप स्मार्टफोन को परचेस करेंगे नहीं करेंगे, हम कमेंट में जानना चाहते हैं। आपकी राय हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखती है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा। ऐसे फ्रेश कंटेंट आपके लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।